Hello everyone. Today we shall discuss class 9 maths exercise 4.4 question number 1. Dear friends, आज हम करेंगे question number 1 of exercise 4.4 class 9. Question क्या है? क्वेश्चन नंबर 1 हम देख लेते हैं कि क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन में है give the geometric representation of y is equal to 3 as an equation in one variable in two variables. ये इक्वेशन है। तो ये इक्वेशन हम किस तरह बनाते हैं हम दिखाते हैं। सबसे पहले हम वन वेरिएबल का ग्राफ बनाएंगे और वहाँ दिखाएंगे कि किस तरह से हम एक वेरिएबल वन वेरिएबल में किस तरह से दिखाएंगे और टू वेरिएबल्स में कैसे दिखाएंगे। ठीक है, सबसे पहले लेते हैं y is equal to 3, number 1 in one variable. One variable हम कैसे दिखाते हैं और टू वेरिएबल्स में हम कैसे दिखाएंगे वो हम आपको दिखाते हैं सबसे पहले। ठीक है, इन वन वेरिएबल जो इक्वेशन है geometric representation y is equal to 3 है, लेकिन वेरिएबल 1 होना चाहिए। ठीक है, तो अगर हम number line representation करते हैं, number line, ये number line, एक number line है, राइट, और जो बीच वाला पॉइंट है वो ज़ीरो होता है। ये 1 2 3 4 5, और लेफ्ट साइड में होगा minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. ठीक है, यह है नंबर 1, ये नंबर 2, ये है 3, ये है 4, ये 5, सब इक्वल साइड है, इक्वल डिस्टेंस है। This is minus one, this is minus two, this is minus three, this is minus four and this is minus five. ठीक है, इन वन वेरिएबल तो अगर हम इसे y लेते हैं तो ये वाला पॉजिटिव साइड है, ये नेगेटिव साइड है, राइट। हम यहाँ पर y o y dash ये हम number line लिए हैं। ठीक है, y is equal to 3, 3 जो पॉइंट है हम देखेंगे 3 कहाँ पर है, यहाँ पर 0 है, 1 2 3, ये जो पॉइंट है this point, this point represent y is equal to 3, ठीक है, ये जो पॉइंट है हमारा, यही पॉइंट रिप्रेजेंट करता है y is equal to three. तो वन वेरिएबल में दिखाने के लिए सिर्फ y है यहाँ पर और कुछ नहीं है, ठीक है। अगर टू वेरिएबल्स होता तो x y दोनों होता, ठीक है। यहाँ पर कोई वेरिएबल नहीं है तो हम क्या लिखे हैं, सिर्फ y is equal to three. तो ये जो पॉइंट है इसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं y is equal to three, right. In two variables में कैसे करेंगे वो भी हम दिखाते हैं। In two variables, in two variables, in two variables, two variables, two variables हम दो चीज़ ले सकते हैं, x और y। तो y is equal to three है, y is equal to three, इसे हम लिख सकते हैं zero into x plus y is equal to three, ठीक है। और थ्री पॉइंट्स लेते हैं और इसे ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो हम टू वेरिएबल्स में ग्राफ मेरा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक ग्राफ ले लेंगे, थ्री वैल्यूज लेंगे, एक्स वाई, कितना वैल्यू लेंगे, थ्री वैल्यू लेंगे, ठीक है। एक से ओ एक्स और दूसरे वाई, ठीक है। यहाँ पर पुट करेंगे, अगर एक्स हम जीरो लेते हैं वाई का वैल्यू होगा थ्री, अगर एक्स हम वन लेते हैं वन वन, फिर भी वाई का वैल्यू होगा थ्री, अगर एक्स का वैल्यू हम माइनस वन लेते हैं फिर भी वाई का वैल्यू होगा थ्री। इस तरह से अगर हम प्लॉट करते हैं तो हमारा टू वेरिएबल्स में ग्राफ आ जाएगा, राइट। ये है वन वेरिएबल में y is equal to three, this point represents y is equal to three, and in two variables zero x plus y is equal to three हम प्लॉट करेंगे तो ये हमारा एक्स और वाई का थ्री पॉइंट्स मुझे मिल गया, राइट। और यहाँ पर हम अगर ग्राफ बनाते हैं तो आप देख सकते हैं कि हम किस तरह से ग्राफ बनाएंगे। ये हमारा एक्स एक्सिस है, राइट, ये हमारा एक्स एक्सिस, और वर्टिकल जो होता है वो होता है वाई एक्सिस। ये वर्टिकल लाइन हाथ से हम बना रहे हैं लेकिन आपको स्केल से बनाना है, ठीक है। This is the Y axis, ठीक है। एक्स एक्सिस में ये होता है एक्स, ये ओरिजिन होता है, और ये होता है एक्स डैश, ये होता है Y, origin O and this is Y dash, हम जानते हैं, right. This is the graph. और यहाँ पर होगा वन टू थ्री फोर, यहाँ पर होगा minus one minus two minus three minus four minus five, यहाँ पर होगा वन टू थ्री फोर, यहाँ पर होगा minus one minus two minus three minus four. हम लिख लेते हैं वन टू थ्री फोर, और यहाँ पर होगा minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, ठीक है। ऊपर में होगा one two three, this point is four, this is minus one, this is minus two, this is minus three and this is minus four, ठीक है। हम चार पॉइंट लिए हैं। अभी ये जो पॉइंट हम लेंगे जीरो थ्री, एक्स का वैल्यू जीरो, वाई का वैल्यू थ्री, तो जीरो थ्री हमारा जो पॉइंट आएगा, एक्स का वैल्यू करना जीरो, वाई का वैल्यू होगा थ्री, तो ये वाला पॉइंट आएगा हमारा, ये वाला, ठीक है। ये कौन पॉइंट है, जीरो थ्री। और एक पॉइंट ले लेते हैं वन थ्री, जब वन होगा फिर भी हमारा थ्री पॉइंट होगा, तो ये वाला पॉइंट मेरा आएगा, right, this is one three, right. और एक पॉइंट लेते हैं minus one three, minus one three, ये पॉइंट लेंगे, ठीक है, minus one minus one three. तो ये जो हमारा स्ट्रेट लाइन है, this represents y is equal to three, ठीक है। अगर हम स्ट्रेट लाइन लेते हैं थ्री पॉइंट्स में, एक दो तीन, हमारी स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं। आपको स्केल से करना, हम हाथ से करके दिखाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो स्ट्रेट लाइन है, this represents y is equal to three, ठीक है। हम इसे एरो देते हैं कि ये हमारा स्ट्रेट लाइन है, जो this is straight line and this represents y is equal to three. तो देखिए दोनों में डिफरेंस है, ये वन वेरिएबल में सिर्फ एक number line में होगा और इन टू वेरिएबल्स x भी दिखाना है y भी दिखाना है। This is the x axis, this is the y axis and y equal to three, this straight line represents y is equal to three. और इसे हम ऐसे लिख सकते हैं zero into x plus y is equal to three, that is in two variables. इस तरह से हम इन वन वेरिएबल और टू वेरिएबल्स में डिफरेंस कर सकते हैं। वन वेरिएबल में सिर्फ एक पॉइंट आएगा और इन टू वेरिएबल्स में क्या आएगा, एक स्ट्रेट लाइन आएगा जब y is equal to three and all the values of x may change but the value of y will be always constant, that is the value is three, right? Dear friends, if you like this video, please subscribe, like and share. Thank you everybody for watching this video.